सर्दी मतलब गाजर का हलवा, लेकिन बनाना उतना ही मुश्किल। तो आज मैं आपको बहुत ही आसान तरीका बताऊँगी गाजर का हलवा बनाने का, जिससे आप बहुत आसानी से गाजर का हलवा बना सकते हो। यहाँ पे मैंने लिया है हाफ़ किलो गाजर, जिसे मैंने अच्छे से धो लिया है, उसके दोनों सिरों को कट कर लिया है और फिर मैंने उसके छिलके को छील लिया है। जी हाँ, ये प्रोसेस ज़रूर करिएगा ताकि आपके गाजर के हलवे में किसी भी तरह की कोई मिट्टी का टेस्ट या फिर दांत के नीचे कुछ ऐसा ना आए, नहीं तो फिर आपकी इतने मेहनत का भी कोई फल नहीं मिलेगा। तो इसे अच्छे से वॉश कर लें। फिर है सबसे मुश्किल काम, वो है ग्रेट करना। जी हाँ, ये थोड़ा सा मुश्किल है ग्रेट करना, क्योंकि कभी-कभी लोग कहते हैं कि कुकर में बना लो, मिक्सी में कट कर लो, बट उससे टेस्ट नहीं आता है और अच्छा भी नहीं बनता है। तो आप इसे कोशिश करें कि हमेशा ग्रेट करके ही बनाएं, थोड़ा वक्त लगेगा बट फिर बहुत ही टेस्टी हलवा मिलेगा आपको। तो मैंने यहाँ पे ग्रेट कर लिया है आधा किलो गाजर को। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है तीन चम्मच के करीब घी, जिसमें मैंने ड्राई फ्रूट्स को ऐड किया है। ड्राई फ्रूट्स आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं या जो चीज़ आप नहीं खाते हैं उसे आप स्किप कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स को अच्छे से क्रंच होने तक रोस्ट किया है। इसको करने में सिर्फ एक से दो मिनट लगते हैं। फिर मैंने यहाँ पे गाजर जो मैंने ग्रेट किया था उसे उसी घी में डाल देंगे। गाजर को डालने के बाद आप इसे अच्छे से पकने दीजिएगा। पहले मिलाना है, फिर इसे पकाना है। मैंने पकाने के लिए कुकर, इसका जो ढक्कन है मैंने उसे बंद भी किया है। आप अगर बंद नहीं करते हो, आप खुले में पकाते हो तो आप वैसे भी पका सकते हो। इसका कलर ऐसे बिल्कुल चेंज हो जाएगा। फिर हम इस स्टेज पे दूध ऐड करेंगे। जी हाँ, यहाँ पे मैंने हाफ़ लीटर दूध लिया है जिसको मैंने इसमें ऐड कर दिया है। दूध डालने के बाद मैं जस्ट उसमें चीनी का भी यूज़ करूँगी। तो चीनी आप कितना खाते हो उसी हिसाब से चीनी का यूज़ करिएगा। मैंने यहाँ पे इस चम्मच से लगभग चार चम्मच ऐड किया है चीनी। कम ज़्यादा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हो। फिर चीनी ऐड करने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे और दूध जब तक मावा का रूप ना ले ले तब तक आप इसे पकाते रहेंगे मीडियम फ्लेम पे। मैं यहाँ पे इसे अच्छे से पका रही हूँ। जो टाइम आपको लगेगा ना इसको पकाने में ही लगेगा, अदरवाइज़ ये बहुत टेस्टी बन के निकलता है। तो थोड़ी सी मेहनत आपको करनी पड़ेगी। तो मैंने यहाँ पे दूध को अच्छे से पका लिया है। आप देख सकते हो कि दूध ऑलमोस्ट पक गया है और मैं कंटिन्यू चला रही हूँ इसे। दूध के अच्छे से पक जाने के बाद इसका जो टेक्सचर है कुछ ऐसा होगा। अगर आप इलायची पाउडर यूज़ करें तो आप इस स्टेज पे उसे डाल सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो कि हमारा हलवा बनके तैयार हो गया है और ये बहुत ही टेस्टी दिख भी रहा है और दूध बिल्कुल मावा का रूप ले लिया है। फिर इस स्टेज पे हम ड्राई फ्रूट्स जो ऐड करेंगे, तो मैं यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। उसके साथ ही आप चाहे तो इसे डेकोरेशन के लिए भी ड्राई फ्रूट्स को यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ आप इसमें डायरेक्ट मिला सकते हो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को।